How to fix keeps restarting problem in any Samsung M series. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है सैमसंग के डिवाइस पर रिस्टार्ट प्रॉब्लम सॉल्व कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपकी जो डिवाइस है वो भी दोस्तों अब बार बार रिस्टार्ट होते रहे हैं तो आप उसको कैसे फिक्स कर सकते हैं, आज के इस वीडियो पर मैं आपको यही सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। यहाँ पे दोस्तों हो क्या रहा है प्रॉब्लम, दोस्तों प्रॉब्लम कुछ इस प्रकार से है कि आपका जो डिवाइस है वो रिस्टार्ट होते रहते हैं, ठीक है। यहाँ पे एक बार नहीं कई बार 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 रिस्टार्ट होते रहते हैं। तो अगर दोस्तों आपको भी इस तरीके का कोई भी प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है, ठीक है, आपके जो मोबाइल है वो भी बार बार जो है रिस्टार्ट हो रहा है, तो आप इस वीडियो को देखें, जो भी सॉल्यूशन दोस्तों मैं आपको बताऊंगा उसको फॉलो कीजिएगा, तो आपका जो प्रॉब्लम है यहाँ पे डेफिनेटली फिक्स हो जाएगा, ठीक है। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें, और अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो ऐसा क्यों होता है कि हमारा जो डिवाइस है दोस्तों वो बार बार रिस्टार्ट करते हैं, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर कई बार क्या हो जाते हैं, हम अपने डिवाइस को ओवर यूज़ कर देते हैं या फिर एप्लीकेशन से पूरा भर देते हैं और हमारा जो स्टोरेज है वो कम्प्लीटली फुल हो जाते हैं, कंज्यूम हो जाते हैं, ठीक है। तो उस वक्त दोस्तों ये प्रॉब्लम आपको आ सकती है। तो पहले तो दोस्तों आपको ये सब चेक करना है, आपके डिवाइस में जाके चेक करें आपके पास कौन-कौन सा एप्लीकेशन है, ठीक है। अगर कोई बैड एप्लीकेशन है उनको डिलीट करें, और अगर कोई यहाँ पे अनयूज्ड एप्लीकेशन है तो उनको भी डिलीट करें। साथ ही साथ दोस्तों इंटरनल स्टोरेज को चेक कीजिए, जाइए फाइल फोल्डर्स, फ़ोटोज़, इमेजेस, ठीक है, कैश, जंक्स, उसको क्लियर कीजिए और उसके बाद दोस्तों आप मोबाइल को रिस्टार्ट कीजिए। यहाँ पे दोस्तों रिस्टार्ट हो रहा है, लेकिन आपको एक बार रिस्टार्ट करना होगा खुद से। उसके बाद चेक कीजिए प्रॉब्लम सॉल्व होते हैं या नहीं होते। फिर भी दोस्तों सेम है तो जाइए सेटिंग पर, स्क्रॉल डाउन कीजिए, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों बैटरी एंड डिवाइस को सेलेक्ट कीजिए और उसके बाद जाइए three dots top right corner पे, ऑटोमेटिशन पे क्लिक कीजिए और आपको ये जो बटन है ऑटो रिस्टार्ट टाइम, इसको बंद कर देना है, ठीक है, इसको बंद कर देना है। ये दोस्तों जैसे ही बंद होगा आपका प्रॉब्लम यहाँ पे सॉल्व हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों कई बार ये सेटिंग की वजह से भी प्रॉब्लम होते हैं, ठीक है। तो आप इस सेटिंग को बंद करके देखें, अगर दोस्तों काम बन जाते हैं तो ठीक है, अगर आपको अभी भी प्रॉब्लम आ रहा है तो आप दोस्तों यहाँ पे क्या कीजिएगा, आप जाइए सेटिंग पर, स्क्रॉल डाउन कीजिए, ठीक है, अपना मोबाइल सॉफ्टवेयर को अपडेट कीजिए। मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट करने के लिए आपको जाना है सॉफ्टवेयर अपडेट पे, डाउनलोड एंड इंस्टॉल इंस्टॉल का ऑप्शन मिल जाएगा और जाके यहाँ से आप सॉफ्टवेयर को अपडेट कर सकते हैं। सॉफ्टवेयर अपडेट करने के बाद दोस्तों इस तरीके का जो प्रॉब्लम है कई बार फिक्स हो जाते हैं। मान लीजिए बाई एनी चांस अगर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होते, ठीक है, तो आपको करना क्या है, तो आप जनरल मैनेजमेंट पे जाएंगे, रीसेट पर क्लिक करेंगे एंड फैक्ट्री डेटा रीसेट करना होगा आपको। फैक्ट्री डेटा रीसेट पर क्लिक करने के बाद आपको मोबाइल पासवर्ड भर देना है और डायरेक्टली आपका मोबाइल रिस्टार्ट हो जाएगा, आई मीन रीसेट। उसके बाद जाके ही दोस्तों आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व होगा, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने रिस्टार्ट प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको भी रिस्टार्ट प्रॉब्लम है तो आप यही सॉल्यूशन को जो है फॉलो कर सकते हैं, या फिर दोस्तों आप किसी टेक्नीशियन की मदद लेना चाहोगे तो भी आप ले सकते हैं, ठीक है। कोई सर्विस सेंटर पे जा सकते हैं, तो ये सब आप कर सकते हैं। सारे साथ दोस्तों कई बार क्या होता है, बैटरी जो है थोड़ा सा लूज़ हो जाते हैं, ठीक है, तो उससे क्या होता है स्विच ऑफ होते हैं और स्विच ऑफ का प्रॉब्लम भी रहते हैं, तो ये सारे चीज़ें होते रहते हैं। तो दोस्तों आप चाहे तो टेक्नीशियन के पास भी जा सकते हैं या फिर आप सॉल्यूशन भी करके देख सकते हैं, ठीक है। आज के लिए दोस्तों बस इतना ही। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर कोई भी इसके रिलेटेड प्रॉब्लम है तो आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं, comment कर सकते हैं, या फिर व्हाट्सएप कंटेक्ट आपको स्क्रीन पे दिख जाएगा, आप उस पर कंटेक्ट कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.